Hello student, myself Ashish Joshi और आज हम बात करेंगे Pharmaceutical Inorganic Chemistry के बारे में for B pharma 1st year. ठीक है, फर्स्ट ईयर। <clears throat> अब ये Inorganic Chemistry जो subject है ये सिर्फ फर्स्ट ईयर में ही है Pharmacy में, b pharm की अगर हम बात करें। अब सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा इसमें क्या है। केमिस्ट्री, केमिस्ट्री के तीन पार्ट हैं बेसिकली। ठीक है, मैं एक बार आपको ब्रीफ कर ही देता हूँ। केमिस्ट्री, ठीक है, केमिस्ट्री के तीन पार्ट हैं, वैसे तो बहुत सारे होते हैं, मैं I am talking about pharmacy, in pharmacy. ठीक है, पहला है Inorganic Chemistry, दूसरा है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री और तीसरा है मेडिसिनल केमिस्ट्री। ठीक है, अब क्या होते हैं ऑर्गेनिक क्या है, Inorganic क्या है और मेडिसिनल क्या है, ब्रीफ बता रहा हूँ। ऑर्गेनिक क्या है, जिसमें हाइड्रोकार्बन्स, जिसमें जो कार्बन है, मैं सिंपल डेफिनेशन बता रहा हूँ, वैसे एक्सेप्शंस हैं इसमें, लेकिन मैं सिंपल डेफिनेशन बता रहा हूँ, जहां पर कार्बन जो है प्रिंसिपल, अ, मॉलिक्यूल नहीं है। अब देखिए मैंने क्या बोला, देखिए जैसे फॉर एग्जांपल कार्बन डाइऑक्साइड है, ये इनऑर्गेनिक कंपाउंड है। अब यहाँ तो कार्बन है, लेकिन इनऑर्गेनिक कंपाउंड वो कंपाउंड होते हैं, Inorganic Chemistry के अंदर हम उन कंपाउंड्स को पढ़ते हैं जिनमें डायरेक्ट कार्बन और हाइड्रोजन का, हाइड्रोकार्बन्स मींस हाइड्रोकार्बन्स नहीं होते हैं। ठीक है, उससे हम Inorganic Chemistry में पढ़ते हैं। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम क्या पढ़ते हैं, जहां कार्बन एक मेन प्रिंसिपल, जो स्ट्रक्चर में, स्ट्रक्चर में जो प्रिंसिपल, अ, कंपाउंड होता है, सॉरी प्रिंसिपल जो मॉलिक्यूल होता है, बोले प्रिंसिपल जो एलिमेंट होता है वो कार्बन होता है, तो उसे बोलते हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। अगर हम हिंदी की बात करें, अगर आप हिंदी में इसे देखें, इसे बोलते हैं केमिस्ट्री को क्या बोलते हैं, रसायन विज्ञान। ठीक है, ऑर्गेनिक Inorganic Chemistry को बोलते हैं हम अकार्बनिक रसायन विज्ञान। अकार, अब मैं हिंदी में क्यों बता रहा हूं उसके पीछे रीजन है, अभी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, और ऑर्गेनिक को बोलते हैं कार्बनिक रसायन विज्ञान। तो अकार्बनिक, जहां कार्बन नहीं है, क्या नहीं, कार्बन तो है लेकिन प्रिंसिपल एलिमेंट कार्बन नहीं है, तो वो हो गया अकार्बनिक रसायन विज्ञान। कार्बनिक रसायन विज्ञान क्या है, जहां प्रिंसिपल एलिमेंट क्या है, कार्बन है, मतलब इनऑर्गेनिक कंपाउंड को छोड़ के जितने भी कंपाउंड है वो आगे ऑर्गेनिक में। और मेडिसिनल केमिस्ट्री क्या है, मेडिसिनल केमिस्ट्री है जो कंपाउंड्स यूज होते हैं मेडिसिन बनाने के लिए। जो ड्रग के मॉलिक्यूल्स होते हैं, ड्रग का फॉर्मूला होता है, जब जैसे पैरासीटामॉल है, पैरासीटामॉल है, इसका कुछ स्ट्रक्चर होगा, केमिकल स्ट्रक्चर होगा, उसकी स्टडी हम इस सब्जेक्ट में करते हैं मेडिसिनल केमिस्ट्री में। खैर, अभी हम बात कर रहे हैं सिर्फ Inorganic Chemistry के बारे में। Inorganic Chemistry के बारे में हम क्यों बात कर रहे हैं? क्योंकि हमारे सिलेबस में, फर्स्ट ईयर के सिलेबस में Inorganic Chemistry दिया हुआ है। अब आपको समझ में आ गया है कि Inorganic Chemistry क्या होती है। अगर, अगर हम सिलेबस की बात करें, मैं सिलेबस दे दूंगा आपको नीचे, आ, उसका जो ड्राइव का लिंक है वो मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। और जो नोट्स हैं वो भी मैं आपको नीचे, हैंड रिटन नोट्स हैं मेरे, वो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। फिर भी आपकी कोई क्वेरी है, कोई आपको कुछ पूछना है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं pharmaceutical inorganic chemistry B pharm first year unit one की बात करते हैं, ठीक है। पहले मैं, इससे पहले मैं ह्यूमन एनाटॉमी फिजियोलॉजी के टॉपिक्स कवर कर रहा था, लेकिन चूंकि मैं जिस कॉलेज में हूँ वहाँ मैं Inorganic Chemistry पढ़ा रहा हूँ, इसलिए मैं Inorganic Chemistry से यहाँ भी स्टार्ट करूँगा, ठीक है। यूनिट फर्स्ट की हम बात करते हैं, फर्स्ट, ठीक है। यूनिट फर्स्ट का जो पहला टॉपिक है जो आज हम कवर करेंगे, टॉपिक तो बहुत बड़ा है, उसका जो पहला आज का टॉपिक है वो है history of pharmacopoeia. अब Pharmacopoeia क्या होती है, उसकी हिस्ट्री हम पढ़ रहे हैं। उसमें भी हम स्पेसिफिक इंडिया की पढ़ेंगे, indian pharmacopoeia. अब आपको पता ही नहीं होगा कि Pharmacopoeia होती क्या है, ठीक है। अब हम पहले, मैं आराम से आपको स्टार्टिंग से बताऊंगा कि Pharmacopoeia क्या है, क्योंकि कुछ लोग तो ऐसे होंगे जो b pharm कर चुके होंगे जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, कुछ लोग ऐसे होंगे जो b pharm कर ही नहीं रहे हैं, जो डिप्लोमा कर रहे हैं, तो उनके लिए लेमैन लैंग्वेज में मैं बताऊंगा कि Pharmacopoeia होती क्या है। अब हम बात करते हैं Pharmacopoeia की। देखिए Pharmacopoeia क्या है, अगर हम सिंपल लेमैन लैंग्वेज की बात करें तो जैसे हिंदू संप्रदाय में या हिंदू धर्म में जैसे श्रीमद् भगवत गीता को मानते हैं, इस्लाम में कुरान शरीफ को मानते हैं, अपना बाइबिल ईसाई जो क्रिश्चियनिटी है उसमें बाइबिल को, और अपना सिख धर्म में गुरु ग्रंथ साहिब को हम मानते हैं। मतलब एक सोचते हैं कि पूरा निचोड़ है उसका। वैसे ही Pharma का जो निचोड़ है, जो Pharma की जो मेन बुक है वो है Pharmacopoeia, ठीक है, Pharmacopoeia. अब पेपर में आ गया तो आप ऐसा तो नहीं लिखोगे कि जहाँ हिंदू धर्म में ये है, इस्लाम में ये है, तो हम इसलिए ऐसा नहीं, इसकी एक स्पेसिफिक डेफिनेशन होगी, एक स्पेसिफिक उसकी, अब वो क्या है, देखिए Pharmacopoeia पहले अब इसकी स्पेलिंग थोड़ा सा अलग है, ठीक है, इसकी स्पेलिंग आप देख लीजिएगा। बोलते इसको Pharmacopoeia है, लिखने में यहाँ C O P O E I A हो जाता है, ठीक है। क्यों हो जाता है, उसका रीज़न क्या है? उसका भी एक रीज़न है, क्योंकि ये जो वर्ड है pharmacopoeia, this word is derived from a Greek word pharmakon, ठीक है। ये कहाँ से डेराइव है? ग्रीक वर्ड, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ग्रीक वर्ड, ठीक है। कौन सा है वो ग्रीक वर्ड? फार्माकोन प्लस पोइया, ठीक है। और फार्माकोन मतलब मीन्स क्या होता है? ड्रग और मेडिसिन, ठीक है। और पोइया मतलब टू मेक। अब देखिए क्या बोला मैंने, pharmacopoeia derived from Greek word pharmakon and poiia. Pharmakon means होता है ड्रग और मेडिसिन, और पोइया मीन्स टू मेक, मतलब दवाई को, मेडिसिन को बनाना, वो उसे बोलते हैं Pharmacopoeia. वो Pharmacopoeia क्या है बेसिकली? एक ये बुक है, ठीक है। Pharmacopoeia एक बुक है, ठीक है। उसके अलग अलग पार्ट है, अलग अलग वॉल्यूम है, वो आगे हम पढ़ेंगे, ठीक है। हिस्ट्री है, मैं कोशिश कर रहा हूँ थोड़ा इंटरेस्टिंग इसको बनाऊँ, क्योंकि हिस्ट्री बोरिंग होती है ऑलवेज, लेकिन मैं इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो Pharmacopoeia अब मैं रिवाइज बार बार क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि आप सुनेंगे तो आधा तो आपको सुनते हुए याद हो जाएगा, ठीक है। ग्रीक वर्ड फार्माकोन और poiia, poiia means to make, pharmakon means, pharmakon means drug और मेडिसिन। अब अगर हम इसकी डेफिनेशन की बात करें, इसकी डेफिनेशन क्या है, ये क्या है? ये है एक कंपाइलेशन। क्या है? कंपाइलेशन। किसका कंपाइलेशन है? Drugs, their methods, method of preparations and their characteristics, ठीक है। कंपाइलेशन है किस चीज का? ड्रग्स का। मतलब ये बुक है, ये क्या है? एक बुक है। इस बुक में क्या है? जितने भी ड्रग्स हैं वो ड्रग्स के बारे में दिया है। देयर मेथड ऑफ प्रिपरेशन, वो कैसे बनाई जाती है, उनकी मेथड क्या है प्रिपेयर करने की, मेथड ऑफ प्रिपरेशन, ठीक है। और तीसरा उनके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, आप कैसे पहचानेंगे कि अच्छा ये ड्रग है, इसकी ये कैरेक्टरिस्टिक है, ठीक है, पहचान जिसे हम बोलते हैं। तो ये अगर डेफिनेशन आएगी तो आप क्या लिखोगे? This is a compilation of drug, their method of preparation and their characteristics, ठीक है। ये आपकी होगी सिंपल Pharmacopoeia की डेफिनेशन। अब हम बात करते हैं इसके सेक्शन के बारे में, ठीक है।
अब हम बात करते हैं सेक्शंस। तीन सेक्शंस इसमें होते हैं। पहला है जनरल नोटिसेस, ठीक है, नोटिस की स्पेलिंग, ठीक है। दूसरा है मोनोग्राफ्स और तीसरा है अपेंडिसाइज। अब जनरल नोटिस क्या होते हैं, मोनोग्राफ्स क्या होते हैं, अपेंडिसाइज क्या होते हैं, उसके बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो मैं नोट्स ले लेता हूँ, मैं इतना लिख लिखूंगा तो कोई फ़ायदा है नहीं, क्योंकि ये नोट्स मैंने आपको सारे दे रखे हैं, ठीक है। बेसिकली अब हम बात करते हैं जनरल नोटिस के बारे में। बेसिकली जनरल नोटिस में क्या है, the information of pharmacopoeial progress since last edition, मतलब लास्ट एडिशन, क्योंकि इसके जो Pharmacopoeia के हम क्या पढ़ रहे हैं, Pharmacopoeia, ठीक है। अब Pharmacopoeia के अलग-अलग एडिशन निकलते हैं, ठीक है, जिसे आप बोल सकते हैं अलग-अलग सीरीज निकलती है, जैसे वेब सीरीज होती है अलग-अलग निकलती है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ऐसे ऐसे इसके अलग-अलग सीरीज निकलती है, अलग-अलग सेक्शंस निकलते हैं अलग-अलग। तो अब उसमें क्या-क्या ऐड हुआ है वो सब जनरल नोटिस में आता है। जनरल नोटिस मतलब इन जनरल बात होती है, आप इसको ऐसे समझ लीजिए, इन जनरल बात होती है, ये होगी जनरल नोटिस। उसके बाद हम दूसरा बात, दूसरी बात करते हैं मोनोग्राफ्स के बारे में। मोनोग्राफ में क्या होता है, मोनोग्राफ में the written description of the official substances, ठीक है, जो ऑफिशियल सब्सटेंसेस हैं बोले तो इसके अंदर क्या होता है, छोटे-छोटे अल्फाबेटिकली अरेंज्ड टॉपिक होते हैं, ठीक है। जैसे क्या-क्या इंफॉर्मेशन होती है इसके अंदर, बेसिकली कुछ इंफॉर्मेशंस होती हैं, जैसे मेन इसका टाइटल हो गया, ठीक है, सिनोनिम हो गया, ठीक है, इसका केमिकल फॉर्मूला हो गया, ठीक है, केमिकल फॉर्मूला हो गया, ठीक है, कैटेगरी होगी, ठीक है। तो ये अलग-अलग टाइप के आ, इसमें सब सेक्शंस होते हैं। अब जैसे टाइटल है, टाइटल में क्या होगा, टाइटल में जैसे कोई ड्रग है, ठीक है, उसका नाम होगा, ठीक है। सिनोनिम में क्या होगा, अगर उसका कोई दूसरा नाम है, ठीक है, जैसे हमारे घर के घर में नाम अलग होते हैं, स्कूल में नाम अलग होते हैं, तो वो सिनोनिम हो गया उसका, ठीक है, उसको और किस नाम से पुकार सकते हैं। केमिकल फार्मूला में आ गया इसका I U P A C name, I U P A C name हो गया, केमिकल स्ट्रक्चर हो गया। कैटेगरी में वो किस कैटेगरी से बिलोंग करता है, वो क्या कर सकता है, वो एंटी माइक्रोबियल है, वो एंटी इमेटिक्स है, वो क्या है, तो उसकी कैटेगरी वो क्या कर सकता है, क्या ड्रग किस चीज़ के लिए है, वो उस, उस किस कैटेगरी में वो आती है। और भी बहुत सारे हैं इसमें, जैसे डोजेज हैं, डोजेज में आ गया कि उसकी जो एडल्ट डोज है वो कितनी है, ठीक है, कितने मात्रा में हम उसे दे सकते हैं। डिस्क्रिप्शन क्या है, डिस्क्रिप्शन में क्या आएगा, उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी, वो दिखता कैसे है, ठीक है। उसके बाद उसकी सॉल्युबिलिटी है, ठीक है। अब ये जो है मेथड ऑफ एसे है, ठीक है। एसे क्या होता है कि किसी ड्रग में स्पेसिफिक जो मेन प्रिंसिपल कंपाउंड है वो कितना प्रेजेंट है, उसकी क्वांटिफिकेशन उनकी तो वो कितनी है, ठीक है, क्वांटिटेटिव स्टडी उसे बोलते हैं, ठीक है। ये सब कुछ रहता है। उसके बाद हम बात करते हैं अपेंडिसाइज, अपेंडिसाइज की। अपेंडिसाइज में क्या है, अब पहले से क्या होता था इसमें, इसको आप ऐसे याद कर लीजिए, two two into two, two into two into two, two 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 जा फोर, टू टू जा फोर, टू जा एट। इनको छोड़कर एक से नौ तक के जितने भी आते हैं वो अपने अपेंडिसाइज होते थे। अब ये चेंज भी हो सकते हैं, ये स्टार्टिंग की बात मैं बता रहा हूँ क्योंकि हम हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, ठीक है। जैसे अब इसमें क्या है, अब मैं जैसे आपको बताऊंगा आपको समझ में आ जाएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। इसमें जैसे वन टू नाइन में इनको छोड़कर सेक्शन वन है, सेक्शन थ्री है, सेक्शन फाइव है, सेक्शन सिक्स है, सेक्शन सेवन है, सेक्शन नाइन है, वन टू नाइन, ठीक है। तो इसमें दो नहीं होगा, इसमें चार नहीं होगा। इन सेक्शंस को छोड़ के, इनको छोड़ के ये जितने भी हैं इतने उसमें सेक्शंस होते हैं, मतलब टोटल सिक्स सेक्शंस होते हैं। अब इसमें हर सेक्शन में क्या क्या इंफॉर्मेशन दी है वो भी दिया गया है इसमें, ठीक है। जैसे फर्स्ट में क्या दिया है, describes the apparatus for pharmacopoeial testing. Pharmacopoeial testing के लिए हम कौन कौन से ऑपरेटस यूज करते हैं। ऑपरेटस बोले तो हम क्या, हम मेजरिंग सिलेंडर यूज करते हैं, हम कोनिकल फ्लास्क यूज करते हैं, ठीक है, हम पिपेट यूज करते हैं, ठीक है। ऐसे करके अलग अलग हम कौन से कौन से ग्लासवेयर्स यूज करते हैं उसके बारे में दिया है, ठीक है। उसके बाद अपेंडिसाइज जो थर्ड है, थर्ड में क्या दिया हुआ है, details of various chemical testing and assays, ठीक है। जो बहुत सारी केमिकल टेस्टिंग्स होती हैं, ठीक है, क्योंकि टेस्टिंग तो होगी भाई तभी तो हमें पता लगेगा कि वो पर्टिकुलर कंपाउंड वही है, तो उसकी टेस्टिंग के बारे में ये दिया गया है। मुझे लग, मुझे लग रहा है कि आप थोड़ा बोर हो रहे होंगे, लेकिन ये है ही ऐसा टॉपिक जो हिस्ट्री है, तो ये तो आप इसमें रटना कुछ नहीं, इसमें आपको समझना कुछ नहीं है, ये सिर्फ रटने का ही टॉपिक है, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ में क्या है, फिजिकल टेस्ट। फिजिकल टेस्ट मतलब जैसे for example loss on loss on drying है, जैसे मेल्टिंग पॉइंट डिटर्मिनेशन है, जैसे कि कितने उस पर मेल्ट हो रहा है कोई केमिकल है, ठीक है, उसकी loss on drying, loss on drying मतलब जब हम उसको ड्राई करते हैं किसी केमिकल को हम ड्राई करते हैं तो वो कितना हमें लॉस, कितना उस, उसका लॉस हो रहा है केमिकल का, ठीक है, लॉस ऑन ड्राइंग, ठीक है। उसके बाद फिर आ गया अपना सिक्स, इस वाले में, इसमें सिक्स वाले सेक्शन में क्या दिया है, इसमें दिया है कि जो क्लीनिंग Useful direction of cleaning glassware. इन ग्लासवेयर्स को हम कैसे क्लीन करते हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि इसमें सर्फ डाल के इसको जैसे बर्तन मांजते हैं वैसे मांज, इस, इसमें डिफरेंट टाइप के केमिकल्स यूज़ होते हैं। हम कैसे इसे प्रॉपर क्लीन करते हैं ताकि हम अगली जो एनालिसिस कर रहे हैं, अगला जो हम कुछ टेस्टिंग कर रहे हैं उसमें पिछली टेस्टिंग का कुछ भी ना आ पाए, इसलिए इसके लिए इसे हम क्लीन करते हैं, ठीक है। उसके बाद आ गया अपना सेवन्थ, सेवन्थ में क्या है, reagent and solution required in the various tests and assays, their method of preparation. बोले तो जो रिएजेंट और जो सॉल्यूशन होते हैं किसके लिए, जो रिएजेंट और सॉल्यूशन होते हैं किसी एसे को परफॉर्म करने के लिए या किसी आ, किसी टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए या किसी के मेथड ऑफ प्रिपरेशन करने के लिए, मेथड को प्रिपेयर करने के लिए जो भी हमें केमिकल्स यूज होते हैं उसके बारे में इसमें है। और लास्ट वाला जो है नाइन, उसमें दिया है द नेम एंड सिंबल। मतलब बहुत जगह हम क्या करते हैं, हम कुछ शॉर्ट नेम यूज करते हैं, जो सिंबल्स यूज करते हैं कुछ हम, ठीक है, वो इसमें दे रखा है। तो ये इसकी हिस्ट्री है, मैं हिस्ट्री की बात कर रहा हूँ। तो ऐसे होते थे स्टार्टिंग के मोनोग्राफ, ठीक है, मोनोग्राफ हो और जितने भी सेक्शंस हैं। अब हम बात करेंगे <clears throat> अपनी indian pharmacopoeia के बारे में। अब indian pharmacopoeia क्या है, अब हम अपनी कंट्री, अब देखिए Pharmacopoeia जो है ये तो इन जनरल हमने बात करी Pharmacopoeia के बारे में। क्या बात करी, हम लास्ट में रिवाइज करेंगे या अभी हम रिवाइज कर लेते हैं। हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा Pharmacopoeia. Pharmacopoeia क्या होती है, ये कंपाइलेशन है किसका, ड्रग का, उनके मेथड ऑफ प्रिपरेशन का, और तीसरा क्या था, जो उनके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनका कंपाइलेशन है, ठीक है, Pharmacopoeia. अच्छा, इसमें हम ये कहाँ से डिराइव हुआ है, ग्रीक वर्ड फार्माकोन और पोया से डिराइव हुआ है। फार्माकोन मीन्स ड्रग और पोया मीन्स टू मेक, ठीक है। उसके बाद हमने पढ़ा इसके सेक्शन, ये तीन, इसके तीन सेक्शन हैं। पहला है जनरल नोटिस, दूसरा है मोनोग्राफ और तीसरा है अपेंडिसाइज। तो ये हमने ऊपर से इसकी हिस्ट्री पढ़ दी। अब हम बात करेंगे pharmacopoeia, Indian pharmacopoeia. Indian pharmacopoeia हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि वो इंडिया की है, मतलब अलग अलग कंट्री की अलग अलग Pharmacopoeia है। जैसे अलग अलग धर्म संप्रदाय के अलग अलग बुक्स हैं, वैसे ही अलग अलग कंट्रीज की अलग अलग Pharmacopoeia है। बेसिकली जो बड़ी कंट्रीज हैं, ठीक है, जो डेवलप कंट्रीज हैं, जैसे इंडिया के लिए indian pharmacopoeia है, ब्रिटिश के लिए ब्रिटिश Pharmacopoeia है जिसे हम बीपी बोलते हैं। indian pharmacopoeia को हम क्या बोल सकते हैं, आईपी। दूसरा हो गया बीपी, मेनली तीन यूज होते हैं, यूनाइटेड स्टेट Pharmacopoeia यूएसपी, ठीक है, आईपी, बीपी, यूएसपी। अब ऐसा कुछ नहीं है कि हमें आईपी के ही अकॉर्डिंग चलना है। अगर हम कोई ऐसा कंपाउंड बना रहे हैं यूएसपी के, यूनाइटेड स्टेट के लिए, तो हमें यूएसपी फॉलो करनी पड़ेगी। ब्रिटिश के लिए बना रहे हैं, हमें ब्रिटिश Pharmacopoeia फॉलो करना पड़ेगा। मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि आप इंडिया के हो आपको आईपी ही फॉलो करनी पड़ेगी, लेकिन मैं आईपी ही क्यों पढ़ा रहा हूँ? क्योंकि जो हमारी Inorganic Chemistry में आगे चल के जितने भी टेस्ट हैं वो सब आईपी के अकॉर्डिंग दिए गए हैं, इसलिए हम आईपी पर फोकस करेंगे। बाकी बीपी वगैरह आपके फार्मास्यूटिकल जो फार्मास्यूटिक्स है जो सब्जेक्ट, उसमें सारे Pharmacopoeia के बारे में दिया हुआ है। तो बेसिकली हम बात करेंगे indian pharmacopoeia के बारे में। अब देखिए, आज़ादी से पहले, ठीक है, सबसे पहले तो जो Pharmacopoeia आई, ठीक है, वो कौन सी Pharmacopoeia आई? वो आई थी बंगाल Pharmacopoeia 1844 में। जो सबसे पहली Pharmacopoeia आई वो आई बंगाल Pharma. अब इसके बारे में किसी को पता नहीं है, बहुत कम लोग जानते हैं। क्यों? क्योंकि ये बंगाल Pharma, बंगाल Pharmacopoeia आ तो गई थी, लेकिन उस समय हमारा देश गुलाम था। 1844 की मैं बात कर रहा हूँ। तो जो ब्रिटिश हमारे देश में थे, ब्रिटिश ने कहा हम इसको नहीं मानते, क्या है हम इसे नहीं मानते। तो उसने कहा कि इसका कोई लीगल यूज़ नहीं होगा, तो उसका नो लीगल यूज़ हुआ। और उन्होंने क्या बोला, उन्होंने कहा तुम हमारी Pharmacopoeia पढ़ोगे। तो आज़ादी से पहले जो Pharmacopoeia यूज़ होती थी इंडिया में वो होती थी ब्रिटिश Pharmacopoeia, बीपी, ठीक है, ब्रिटिश Pharmacopoeia यूज़ होती थी बिफोर इंडिपेंडेंस। और आज़ादी के बाद क्या हुआ, अब सुनिए आप, आज़ादी के बाद क्या हुआ। आज़ादी के बाद क्या हुआ कि हमारे जो देशवासियों ने बोला, हमारे देश के जो लीडर्स हैं उन्होंने बोला कि भैया हमारी खुद की Pharmacopoeia होनी चाहिए, है। तो उसके लिए फिर कोशिश किए गए, अलग-अलग कमेटी बैठाई गई, उसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। The first pharmacopoeia of India was brought out by W H Allen and co. मतलब डब्ल्यू एच एलन जो थे पहले बंदे थे, ठीक है, जिन्होंने Pharmacopoeia, पहली indian pharmacopoeia जो है उन्होंने, अ, करी थी, रिपब्लिश करी थी, ठीक है। और सबसे पहली indian pharmacopoeia कब आई थी? 1955 में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहली indian pharmacopoeia आई थी इसके ठीक 10 साल बाद या 100 साल बाद, जितने भी साल बाद, 1955 में, ठीक है, 1955 में आई थी। अब आई तो थी, लेकिन इससे पहले भी बहुत, ऐसा तो नहीं कि सीधे ही आ गई होगी, उससे पहले भी बहुत सारी जद्दोजहद हुई। अब इसमें मैंने क्या दिया है देखिए, अब इसमें मैंने indian pharmacopoeia हिस्ट्री ये सारी पब्लिकेशंस दे रखी है, टाइटल दे रखे हैं मैंने और ईयर ऑफ पब्लिकेशन दे रखी है कि पहला एडिशन कब आया, सेकंड कब आया, थर्ड कब आया, फोर्थ कब आया, फिफ्थ कब आया। अभी जो है 2018 में जो लास्ट एडिशन आया है, एट्थ एडिशन आया है। अभी तक इसमें टोटल कितने एडिशन आ चुके हैं Pharmacopoeia के? ए-, 8 एडिशन आ चुके हैं। जो एट्थ एडिशन है वो कब आया? 2 साल पहले 2018 में। अब एक एक एडिशन के बारे में मैं लिख नहीं रहा हूं, लेकिन उन एडिशन में क्या-क्या खास पॉइंट है वो मैं खास खास पॉइंट को आपको बता देता हूं, ठीक है, पढ़ के बता देता हूं। अब इसमें यह है कि जब हम आज़ाद होने वाले थे, मतलब हम कब आज़ाद हुए थे, अब ये मैं इसलिए भी बता रहा हूँ ताकि आपको ये चीज़ ऐसे याद रहे, ठीक है। 1947 में हम आज़ाद हुए थे, ठीक है, 1947 में हम आज़ाद हुए थे। तो इससे एक साल पहले, मतलब 1946 की ये बात है। 1946 में क्या हुआ, India issued one list known the Indian Pharmacopoeia list under the chairmanship of Dr. R N Chopra. Sir doctor R N Chopra, sir, ठीक है, डॉक्टर नहीं, डॉक्टर नहीं है ये, सर आर एन चोपड़ा है सिर्फ, चोपड़ा, ठीक है। आर एन चोपड़ा, इसे चोपड़ा कमेटी भी बोलते हैं। आर एन चोपड़ा ने के नेतृत्व में, के लीडरशिप में जो पहली जो अपनी कमेटी बनाई थी इन लोगों ने, ठीक है, ये इनके साथ 9 मेंबर्स और थे, ठीक है। तो ये 1946 में बनाई कि इन्होंने कि अब हम अपनी खुद की Pharmacopoeia बनाएंगे, indian pharmacopoeia बनाएंगे। उसके बाद क्या हुआ, आज़ादी मिल गई हमको। आज़ादी मिलने के बाद इसके एक साल बाद 1948 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपॉइंट किया indian pharmacopoeia कमेटी को for the prepare, preparing Indian pharmacopoeia. इन्होंने क्या किया कि अब इन्होंने कहा कि चलो ठीक है, अब हम बनाना अपना स्टार्ट करते हैं indian pharmacopoeia. मतलब निकली थी 1955 में, लेकिन अब देखिए यहाँ से ये बनाना स्टार्ट हुआ 1948 में, ठीक है। अब क्या हुआ, पहला फर्स्ट एडिशन जो निकला था 1955 में, वो निकला था, अ, under the chairmanship of doctor B N Ghosh. जो बी एन घोष ने के चेयर, मतलब बी एन घोष थे उसके चेयरमैन, ठीक है। तो वो निकला हुआ था 1955 में, जो पहला एडिशन निकला था। मैं वो ये लिख नहीं रहा हूँ, वो सब मैंने नोट्स में दे रखे हैं। जो मेन मेन चीज़ है मैं आपको बता देता हूँ ताकि आपको सुन के याद हो जाए ये चीज़ें, ठीक है। उसके बाद ये तो पहला एडिशन निकल गया। उसके बाद फिर दूसरा एडिशन आया था, वो आया था डॉक्टर बी मुखर्जी के नेतृत्व में, मुखर्जी के चेयर-, चेयरमैनशिप में 1966 में आया, ठीक है। उसके ठीक 10 साल बाद, 1955 से 10 साल बाद 1966 में। उसके बाद जो थर्ड एडिशन है वो पब्लिश हुआ था 1985 में विथ 2 वॉल्यूम एंड 9 अपेंडिसाइज, ठीक है। पहले 6 थे फिर 9 हो गए और 2 वॉल्यूम में निकला ये, ठीक है। चेयरमैन कौन थे इसके, डॉक्टर नित्यानंद, ठीक है। फोर्थ एडिशन भी आया था, उस समय भी चेयरमैन जो थे डॉक्टर नित्यानंद ही थे, 1996 में ये आया था फोर्थ एडिशन। और फिफ्थ एडिशन आया था 2007 में, 2007 में विथ 3 वॉल्यूम, ठीक है, 3 वॉल्यूम में आया था ये, 3 हो गई थी मतलब pharmacopoeia, 1 volume 1 volume 2 volume third, ठीक है। उसके बाद सिक्स्थ एडिशन जो आया था वो आया था 2010 में by indian pharmacopoeia committee, IPC. IPC कहाँ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आईपीसी जो है गाजियाबाद में ही है, the indian pharmacopoeia committee, the Indian Pharma, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। indian pharmacopoeia कमेटी, ये कहाँ कमीशन या कमेटी जो भी है वो आई थी, वो है गाजियाबाद में, गाजियाबाद, ठीक है। अब ये क्यों बनाई गई? ताकि एक लीगल उसके लिए, मतलब कहने का मतलब है कि उसमें उस पर एक लगाम कसने के लिए, कि उसमें उसमें नज़र रखने के लिए, ठीक है, एक, एक कमेटी बनाई गई, indian pharmacopoeia कमेटी, ठीक है। और सिक्स्थ एडिशन इसी के उसमें आया था। उसके बाद है, अब इसमें क्या था, सिक्स्थ एडिशन में क्या क्या आए थे, इसमें तीन वॉल्यूम निकले थे इसके, ठीक है। जो सिक्स्थ एडिशन है ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इसको लिख देता हूँ, ठीक है। सिक्स्थ एडिशन जो है, जो सिक्स्थ एडिशन है उसमें तीन वॉल्यूम आए थे, volume one, volume one, volume two और वॉल्यूम थ्री। अब वॉल्यूम वन में क्या है, क्या था, notice, notices, preface, structure of IPC, acknowledgement, introduction and general chapter, मतलब ओवरऑल जो मोटा मोटा ऊपर का बताना है वो आया था इसमें, ठीक है। और वॉल्यूम टू में क्या था, जो ड्रग्स ए टू एम, जितनी भी अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेट ए से एम तक जितनी भी ड्रग होती हैं वो थी वॉल्यूम टू में, उनके बारे में। और एम टू जेड जो थी वो थी अगले एन टू जेड, एम तो इसमें आ गया, एन टू जेड थी अगले वॉल्यूम में, वॉल्यूम थर्ड में, ठीक है। अब सेवन्थ एडिशन था, सेवन्थ एडिशन में क्या आया था, वो कब पब्लिश हुई थी, 2014 में, 2014, विथ फोर वॉल्यूम एंड डीवीडी। चार वॉल्यूम, एक वॉल्यूम इंक्रीज हो गया था और इसके साथ इनकी डीवीडी भी आ गई थी, ठीक है। उसके बाद एट्थ एडिशन जो आया था वो आया था 2018 में, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था 2018 में इसका एट्थ एडिशन आया था, ठीक है। और जो इसका to keep the pharmacopoeia accurate and up to date, the Ministry of Health and Government of India established a centre named Indian Pharmacopoeia Commission at Ghaziabad. ये मैंने आपको स्टार्टिंग में अभी थोड़ी देर पहले बता दिया कि गाजियाबाद में इसको एक्यूरेसी के लिए, एक्यूरेसी मेंटेन करने के लिए जो है वो indian pharmacopoeia कमेटी या कमीशन बनाई गई है। तो हमने आज पढ़ा Pharmacopoeia के बारे में, उसके बाद हमने पढ़ा indian pharmacopoeia के बारे में, ठीक है। इसका सिलेबस मैं आपको लिंक नीचे दे दूंगा, ठीक है। और सिलेबस के साथ साथ, वैसे सिलेबस देने की अगर मैं ना भी दूं तो सिलेबस मैंने पहली वीडियो जो मेरी है उसमें दिया हुआ है, लेकिन मैं फिर भी सिलेबस डाल दूंगा। और इसके साथ जितने भी नोट्स हैं, ये जो भी मैंने आपको पढ़ाया, इसके हैंड रिटन जो नोट्स हैं वो भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। आपने मुझे इतना वक्त दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you students.